देखेंगे समानता का अधिकार, विधि के समय समता और विधियों का समान संरक्षण। देखिएगा समानता का अधिकार में जो पहला अधिकार जो होता है ना, विधि के समान समता है और विधियों के समान संरक्षण की बात कही गई है, ठीक है। क्या है तो ध्यान में रखें, क्या है तो ध्यान में रखना आपको, विधि के समान समता और विधियों के समान संरक्षण। अनुच्छेद चौदह में कहा गया है, अनुच्छेद चौदह की बात करेंगे कि राज्य कहा गया कि राज्य भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को विधि के समान समता से या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। मतलब राज्य, राज्य भारत के राज्य क्षेत्र के किसी व्यक्ति को विधि के समान समता या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। प्रत्येक व्यक्ति चाहे नागरिक हो या विदेशी हो, सब पर यह अधिकार लागू होता है, क्योंकि पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस को छोड़ के बाकी सारे अधिकार जो है नागरिक के अलावा, ठीक है, विदेशियों को भी दिया जाता है, ठीक है। ध्यान रखें, इसके अतिरिक्त व्यक्ति शब्द में विधि का अर्थात, ठीक है, संवैधानिक निगम, कंपनी, पंजीकृत संपत्ति या अन्य किसी अन्य तरह का विधिक व्यक्ति सम्मिलित है। अब व्यक्ति शब्द की बात करेंगे ना, तो व्यक्ति में कभी पर्सन विशेष के लिए नहीं बात हो रहा, व्यक्ति विशेष की बात नहीं हो रहा, उसमें संवैधानिक निगम भी आ जाएँगे, कंपनी भी आ जाएँगे, पंजीकृत समिति भी आ जाएँगे, इन सबको आ जाएँगे। तो मौलिक अधिकार केवल लोगों को ही नहीं मिलता, कंपनी के पास भी होता है, ठीक है, संवैधानिक निगम के पास भी होता है, पंजीकृत समिति के भी पास होता है, इनके पास भी मौलिक अधिकार होते हैं, ठीक है। जैसे राज्य की बात करेंगे, राज्य के व्यापक जितना परिभाषा, तो उसी तरह व्यक्ति का परिभाषा भी मौलिक अधिकार में बहुत अधिक व्यापक व्यापक होता है। आप देखें विधि के समय समता का विचार ब्रिटिश मूल का है, कहाँ का है? आर्टिकल फोर्टीन कहाँ से हम लोग लिया है? तो ब्रिटिश मूल का है, जबकि विधियों का समान संरक्षण अमेरिका के संविधान से लिया गया।
ब्रिटिश।
पॉइंट टू बी नोटेड, ठीक है। अगर विधि के समान समता का विचार कहाँ से लिया गया? ब्रिटिश संविधान से हम लोगों ने उठाया, ठीक है, जबकि विधियों के समान संरक्षण को अमेरिका का संविधान से लिया गया है, ठीक है। पहले संदर्भ में, पहले संदर्भ में शामिल, ठीक है, किसी व्यक्ति के पक्ष में विशिष्ट विशेषाधिकार की अनुपस्थिति। दूसरा क्या है? साधारण विधि या साधारण विधि न्यायालय के तहत सभी व्यक्तियों के लिए समान व्यवहार। और तीसरा क्या है? कोई व्यक्ति अमीर, गरीब, ऊंचा नीचा, अधिकारी, गैर अधिकारी विधि के ऊपर नहीं है, ठीक है, ध्यान में रखें। लेकिन इसमें अपवाद क्या है? अपवाद के ऊपर हम लोग बात करेंगे। तो ध्यान में रखें, विधियों के समान संरक्षण अमेरिका के संविधान से लिया गया। विधि के समान समता की बात करेंगे तो विधि के समान समता की बात के कहाँ से लिया गया? ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। ध्यान में इसको रखिएगा, क्या है ये? तो किसी व्यक्ति के पक्ष में विशेष विशेष अधिकार नहीं दिया जाएगा, अनुपस्थित होगा, कोई भी व्यक्ति के पक्ष में विशिष्ट विशेष अधिकार नहीं होगा। साधारण विधि या साधारण विधि न्यायालय के तहत सभी व्यक्तियों के लिए समान व्यवहार करेगा। दूसरी बात, कोई व्यक्ति अमीर हो, गरीब हो, ऊंचा नीचा अधिकारी, गैर अधिकारी विधि से ऊपर नहीं, मतलब बोलते हैं ना, क्या तुम कानून से ऊपर हो क्या? कोई भी व्यक्ति जो है कानून से ऊपर नहीं होगा, ठीक है। दूसरे संदर्भ में निहित, ठीक है, विधियों द्वारा प्रदत्त विशेषाधिकारों और अध्यारोपित दायित्व दोनों में समान परिस्थितियों के अंतर्गत व्यवहार में समता है।
समान विधि के अंतर्गत सभी व्यक्तियों के लिए समान नियम, ठीक है, और बिना भेदभाव के समान के साथ समान व्यवहार होना चाहिए। इस तरह पहला नकारात्मक संदर्भ में, जबकि दूसरा सकारात्मक है। हालाँकि दोनों का उद्देश्य विधि अवसर मतलब न्याय की मतलब समानता है। दूसरे शब्दों में अगर बात करें तो विधियों द्वारा प्रबद्ध विशेषाधिकारों और अध्यारोपित दायित्व दोनों में समान परिस्थिति के अंतर्गत व्यवहार में समता आपको देखने को मिलता है, जबकि समान विधि के अंतर्गत सभी व्यक्तियों के लिए समान नियम है। समान विधि के अंतर्गत सभी व्यक्तियों के लिए मतलब क्या है, समान नियम है। अब बिना भेदभाव के समान के साथ समान व्यवहार होना चाहिए, बिना भेदभाव के साथ सम, ध्यान में रखिएगा, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट, इसको समझिएगा। बिना भेदभाव के साथ समान के साथ समान व्यवहार होना चाहिए। ध्यान, ये लाइन में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, समान के साथ समान व्यवहार, मतलब समझ रहे हैं ना, समान के साथ समान व्यवहार होना चाहिए। इस तरह पहला नकारात्मक में है, जबकि दूसरा क्या है, सकारात्मक। आप बोलेंगे समान के साथ समान व्यवहार क्या, तो देखेंगे पुरुष, पुरुष और पुरुष, ठीक है, क्या समान है, तो इनके साथ समान व्यवहार होगा। लेकिन अगर बात करेंगे पुरुष और महिला, क्या ये दोनों समान है?
नहीं सर।
नहीं है, ठीक है। तो दोनों का साथ अगर समान व्यवहार अगर नहीं होता है, महिलाओं को अगर विशेषाधिकार अगर दिया जाता है, तो ये आर्टिकल चौदह का उल्लंघन नहीं होगा, चौदह का उल्लंघन
नहीं।
नहीं होगा।
नहीं।
नहीं होगा, ठीक है, ध्यान में रखेंगे, ठीक है। अगर पुरुष और पुरुष में अगर भेद होता है तो आर्टिकल चौदह का उल्लंघन होगा, लेकिन पुरुष और महिलाओं के बीच में अगर भेद होता है तो क्या होगा, चौदह का उल्लंघन नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा हो, समान के साथ समान व्यवहार होना चाहिए, ठीक है, समझ रहे हैं ना, बिना भेदभाव के समान के साथ। अब बोलेंगे सर मान लीजिए पुरुष और पुरुष में अगर भेदभाव अगर नहीं कर सकते हैं तो क्या और किस आधार पे पुरुष में पुरुष के अंतर्गत भेदभाव किया जा सकता है? मान लीजिए ये पुरुष है, ये पुरुष है, दोनों फिट है, तंदुरुस्त है, ओके, अगर दोनों में भेदभाव नहीं होगा। लेकिन अगर मान लीजिए कोई पुरुष है और फिर ये विकलांग है, तो इस पुरुष और इस पुरुष के साथ भी अगर भेदभाव करेंगे ना तो दोनों में समानता नहीं ना है, क्योंकि ये तो विकलांग है, ये फिट है, नहीं ना, ये फिट हो गया, विकलांग हो गया, तो फिर दोनों में समानता समाप्त हो गई, हो गई कि नहीं हो गई?
हम्म।
हम्म,
तो ऐसे कंडीशन में इसको, इस विकलांग पुरुष को मतलब क्या मिलेगा, विशेषाधिकार दिया जाएगा। क्या दिया जाएगा,
विशेष
विशेष
क्या दिया जाएगा, तो इसको विशेषाधिकार दिया जाएगा, ठीक है, ध्यान में इसको रखिएगा।
विशेष अधिकार।
तो हमेशा यहाँ पे समान के साथ समान व्यवहार की बात करता है आर्टिकल चौदह, ठीक है। तो इसी आधार पर किया जा रहा है। दूसरी बात, ये जो भेदभाव जो होगा, कौन सा भेदभाव, कौन सा भेदभाव सही है या फिर गलत है, ठीक है, इसकी जाँच करने के लिए कौन करेगी, तो न्यायपालिका, ठीक है। क्या कौन करेगी, न्यायपालिका। तो भेदभाव भी जस्टी जस्टिसेबल भेदभाव होता है, मतलब न्यायिक भेदभाव होता है, एक गैर न्यायिक होता है, ठीक है। तो देखना काम किसका, न्यायालय का देखने के काम है, तो न्यायिक भेदभाव है कि गैर न्यायिक भेदभाव है। जैसे आरक्षण अगर दे रहे हैं, आरक्षण अगर महिलाओं को दे रहे हैं, आरक्षण अगर एस सी एस टी को दे रहे हैं, तो वह भेदभाव में नहीं माना जाएगा, ठीक है, समझ, मूलक भेदभाव है वो, वो भेदभाव किया जा सकता है, वो आर्टिकल चौदह का उल्लंघन नहीं होगा। आगे पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। मतलब तर्क संगत बोलेंगे, क्या बोलेंगे, और तर्क संगत भेदभाव है, उच्चतम न्यायालय ने व्यवस्था दी जहाँ पे समान एवं असमान के बीच अलग अलग व्यवहार होता है, अनुच्छेद चौदह लागू नहीं होगा, ठीक है? ध्यान रखिए, जहाँ पे समान एवं असमान के बीच अलग अलग व्यवहार होगा तो वहाँ पे आर्टिकल चौदह नहीं लागू होगा। जैसे मैंने बताया क्या, तो यहाँ पे बात की पुरुष और महिला में समान असमान, यहाँ पे क्या असमानता है, यहाँ पे अगर भेदभाव होता है तो आर्टिकल चौदह का उल्लंघन नहीं माना जाएगा, ठीक है? यद्यपि अनुच्छेद चौदह श्रेणी विधान को अस्वीकृत करता है, यह विधि द्वारा व्यक्तियों, वस्तुओं और लेन देन के तर्कसंगत वर्गीकरण को स्वीकृत करता है, लेकिन वर्गीकरण विवेक शून्य बनावटी नहीं होना चाहिए, बल्कि विवेकपूर्ण, सशक्त और पृथक होना चाहिए, ठीक है? मतलब जो बात करेंगे वर्गीकरण की बात करना चाहिए ना, तो वर्गीकरण मतलब विवेक शून्य बनावटी नहीं होना चाहिए। जो हम लोग क्लासिफाइड करेंगे वो बनावटी नहीं होना चाहिए, क्योंकि क्या होना सशक्त होना चाहिए, पृथक होना चाहिए और विवेकपूर्ण होना चाहिए, ठीक है? आप चलेंगे विधि का शासन। विधि के हमारे यहाँ कैसा शासन है? विधि के शासन है। तो ब्रिटिश न्यायविद जिनका नाम ए बी डायसी का मानना है कि विधि के समझ समता का विचार विधि का शासन के अंतर्गत का मूल तत्व है। इस संबंध में उन्होंने निम्न तीन अवधारणाएं प्रस्तुत की। कौन सी है? तो इच्छाधीन शक्तियों की अनुपस्थिति अर्थात किसी भी व्यक्ति को विधि के उल्लंघन के सिवाय दंडित नहीं किया जा सकता। मतलब किसी भी व्यक्ति को दंडित करना है तो उसका एक ही रीजन होगा। क्या रीजन? अगर उसने किसी भी तरह का विधि का उल्लंघन किया है, ठीक है। विधि बनाने की ज़िम्मेदारी किसे होगी? कौन विधि बनाएगा?
संसद।
विधि कौन बनाएगा?
कार्यपालिका।
संसद विधि बनाएगी, ठीक है, ठीक है।
राज्यपाल संविधान।
संसद क्या करेगी? विधि बनाएगी, या फिर राज्य भी विधि बना सकता है, ठीक है। तो किसी भी व्यक्ति को दंडित करने का एक ही सिंपल रीजन होगा। क्या रीजन होगा? सो विधि के उल्लंघन करेगा, ठीक है, उसके सिवा किसी व्यक्ति को दंडित नहीं कर सकते। विधि के समझ समता, ठीक है, अत, अत, क्या लिखा, अत्यावश्यक है, ठीक है, मतलब अत्यावश्यक है। कोई व्यक्ति अमीर गरीब, ऊँचा नीचा, अधिकारी गैर अधिकारी कानून के ऊपर नहीं है, ठीक है। कोई भी व्यक्ति जो है कानून के ऊपर नहीं है। व्यक्तित्व अधिकारों की प्रमुखता तथा संवैधानिक व्यक्तित्व अधिकारों का परिणाम है, जैसे कि न्यायालय के द्वारा इसे परिभाषित और लागू किया जाता, न कि संवैधानिक व्यक्तित्व संवैधानिक व्यक्तित्व अधिकारों का स्रोत है। पहले एवं दूसरे कारक ही भारतीय व्यवस्था में लागू हो सकते हैं, तीसरा नहीं। भारतीय व्यवस्था में संविधान ही भारत में व्यक्तिगत अधिकारों का स्रोत है। तो हमारे बात करेंगे हमारे में क्या है, तो हमारे व्यवस्था में संविधान ही व्यक्ति का मतलब क्या है, अधिकारों का मतलब क्या स्रोत है। सर्वोच्च न्यायालय का मानना है कि अनुच्छेद चौदह के अंतर्गत उल्लेखित विधि का शासन ही संविधान का मूलभूत तत्व है, इसीलिए इसी तरह इसी किसी भी तरह यहाँ तक कि संशोधन के द्वारा भी इसे समाप्त नहीं किया जा सकता। तो बोल सकते हैं ना, मतलब नहीं बोलते कौन सा आर्टिकल जो है मूलभूत आर्टिकल, मूलभूत अनुच्छेद है, तो सत्रह वन ऑफ देम है। सत्रह की बात करेंगे, चौदह की बात करेंगे, इसको किसी भी परिस्थिति में समाप्त नहीं कर सकते। यहाँ तक आर्टिकल चौदह के अंतर्गत उल्लेखित विधि के शासन संविधान का मूलभूत तत्व है। ये मतलब क्या, संविधान का मूलभूत तत्व है, और जो संविधान का मूलभूत मूलभूत तत्व होगा उसको मतलब संशोधन के द्वारा भी उसको समाप्त नहीं कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए विधि के समक्ष समता के अपवाद क्या है। अब आप विधि के समक्ष समता की बात करें, सभी को समान अधिकार होना चाहिए, लेकिन इसमें क्या है, कुछ अपवाद भी आपको देखने को मिलते हैं। क्या अपवाद है?
तब विधि के समय समता का नियम पूर्ण नहीं है तथा इसके कई संवैधानिक निषेध एवं अपवाद भी देखने को मिलता है। तो सबसे पहले तो विधि के समय समता का सबसे बड़ा अपवाद आपको राष्ट्रपति और राज्यपाल आपको दिखेंगे। हमारे दो पदाधिकारी होते हैं, एक राष्ट्रपति होते हैं, एक राज्यपाल होते हैं, वो विधि के समय समता के सबसे बड़ा मतलब अपवाद है। भारत के राष्ट्रपति एवं राज्यपाल को निम्न शक्तियां प्राप्त है अनुच्छेद 361 के अंतर्गत। कौन कौन सी शक्ति है? तो राष्ट्रपति या राज्यपाल अपने कार्यकाल में किए गए किसी भी कार्य या फिर लिए गए किसी निर्णय के प्रति देश के किसी भी न्यायालय में जवाबदेही नहीं होंगे। कोई भी प्रकार का निर्णय ले ले, कोई भी कार्य कर ले, देश के किसी भी न्यायालय में मतलब वो जिम्मेदार नहीं होगा, आर्टिकल 361। तो राष्ट्रपति और राज्यपाल को जो विशेषाधिकार जो दिया जाता है वो आपको विधि के समय समता का मतलब क्या होता है? सीधा का सीधा मतलब क्या होता है? उल्लंघन होता है। राष्ट्रपति या राज्यपाल के विरुद्ध उसकी पदावधि के दौरान किसी न्यायालय में किसी भी प्रकार के दंडी कार्यवाही नहीं चालू किया जाएगा। अगर मान लीजिए राष्ट्रपति फिर राज्यपाल जब अपने पद पे बने हुए थे किसी भी प्रकार का उनके ऊपर दंडी कार्यवाही नहीं शुरू किया जाएगा। राष्ट्रपति राज्यपाल की पदावधि के दौरान उनकी गिरफ्तारी या कारावास में किसी भी न्यायालय में कोई भी प्रक्रिया प्रारंभ नहीं की जाएगी। राष्ट्रपति या राज्यपाल के उनके कार्यकाल के दौरान व्यक्तित्व सामर्थ्य में किए गए किसी कार्य के लिए किसी भी न्यायालय में दीवानी का मुकदमा नहीं चलाया जा सकता है। हाँ, चला सॉरी नहीं चलाया जा सकता है। हाँ, यदि इस प्रकार का कोई मुकदमा चलाया जाता है तो उन्हें इसकी सूचना के दो माह के बाद ही ऐसा किया जा सकता है। अब कोई भी व्यक्ति यदि संसद है, दूसरा क्या है, तो ये सारे के सारे राष्ट्रपति और राज्यपाल जो है कि विधि के समता का मतलब क्या है? अपवाद है, क्योंकि इनको क्या मिल गया? तो इनको मतलब विशेषाधिकार मिल गया। क्या मिल गया इनको? विशेषाधिकार मिल गया।
विशेषाधिकार।
जबकि हम लोग विधि के समय समता में क्या पढ़ रहे हैं, तो कोई भी व्यक्ति कानून से ऊपर नहीं है, ठीक है। अगर राष्ट्रपति राज्यपाल अपने पद पे रहते हुए किसी भी तरह का कोई कांड भी कर देते तो उनको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
हम्म।
अभी यहाँ मध्य प्रदेश का कोई राज्यपाल तो कोई भ्रष्टाचार के मुद्दा में आ गया था तो उनके ऊपर केस करने की बात हुई तो उनको केस नहीं किया जा सका, ठीक है। जैसे ये बात करें भारत के तीन व्यक्ति का नाम मैं ले रहा हूँ, ठीक है, उमा भारती, उमा भारती, उसके बाद आप ले लीजिए कल्याण सिंह और आडवाणी जी, तीनों के ऊपर अयोध्या वाला में जो बाबरी मस्जिद जो ढाया गया था, तीनों में उनके ऊपर केस हुआ। उमा भारती राज्यपाल बन गई, कल्याण सिंह राज्यपाल बन गए, सारा के केस अपने आप ऑटोमेटिक खत्म, कम से कम पांच साल के लिए निजात तो बन गए। फंस कौन गए? तो बेचारे आडवाणी जी फंस गए क्योंकि कुछ नहीं बन पाए। तो यही होता है, अगर पहले से अगर कोई केस चल रहा है उनके ऊपर, जैसे इस पद पे चुने जाएंगे समाप्त हो जाएगा। उनके पद के दौरान किसी भी प्रकार का केस नहीं चलाया जा सकता है, देश के किसी भी न्यायालय में उनको बुलाया नहीं जा सकता है, ठीक है, ध्यान रखें। लेकिन उनके ऊपर अगर मैं डाइवोर्स वगैरह का केस चल रहा है, ठीक है, पत्नी के पत्नी के साथ किसी तरह का झगड़ा का केस चला तो वो सब चल सकता है, ठीक है, लेकिन इनकी सूचना दो महीने पहले राष्ट्रपति को देनी होगी, ठीक है।
अब चलेंगे वैवाहिक संबंध का कुछ प्रॉब्लम चल रहा है तो चल सकता है। आप देखेंगे यहाँ पे कोई भी व्यक्ति यदि संसद के या राज्य विधानसभा के दोनों सदनों या फिर दोनों सदनों में किसी एक का सत्य कार्यवाही संबंधित विषय वस्तु का प्रकाशन, ठीक है, पत्र में या फिर रेडियो टेलीविजन में करता है तो उसे किसी भी प्रकार के दीवानी या फौजदारी मुकदमा देश के किसी भी न्यायालय में नहीं चलाया जा सकता, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ इकसठ के क, समझिएगा, कोई भी व्यक्ति यदि संसद के या राज्य विधानसभा के दोनों सदनों या दोनों सदनों में से किसी एक एक की सत्य कार्रवाई से संबंधित विषय वस्तु का प्रकाशन समाचार पत्र में, रेडियो टेलीविजन में करता तो उसे किसी भी प्रकार की, ठीक है, दीवानी या फौजदारी, ठीक है, मुकदमा देश के किसी भी न्यायालय में नहीं चलवाया जा सकता। ये कौन सा आर्टिकल्स कहता है? ध्यान में कौन सा आर्टिकल्स कहता है तो ध्यान में रखेंगे, ठीक है,
तीन सौ एक तीन सौ इकसठ का क।
तीन का
कौन सा? बिल्कुल तीन सौ,
तीन सौ इकसठ का क।
सठ
बिल्कुल ठीक है, ध्यान रखें तीन सौ इकसठ का क कहता है, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे एक और भी चीज है, संसद में उसकी किसी समिति में संसद के किसी सदस्य द्वारा कही गई किसी बात पर किसी मत के संबंध में उसके विरुद्ध किसी भी न्यायालय में कोई भी कार्रवाई नहीं की जाए। एक सौ पांच। और संसद में मारपीट हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, संसद में कोई बात बात <clears throat> बात मतलब हो जाती है तो उसके विरुद्ध किसी न्यायालय में कोई भी कार्यवाही नहीं की जा सकती। ये भी मतलब ध्यान में रखें, ये भी मतलब आर्टिकल चौदह का उल्लंघन ही है। राज्य के विधानमंडल में या उसकी किसी समिति में विधानमंडल के किसी सदस्य द्वारा कही गई किसी बात का दिए गए किसी मत के संबंध में उसके विरुद्ध न्यायालय में कोई कार्यवाही नहीं की जाएगी। एक सौ चौरानवे कहता है। अनुच्छेद इकतीस ग अनुच्छेद चौदह का अपवाद है। इसके अनुसार किसी राज्य विधानमंडल द्वारा नीति निर्देशक तत्वों के क्रियान्वयन के संबंध में यदि कोई नियम बनता है जिसमें अनुच्छेद उनचालीस की उपधारा ख या उपधारा ग का समावेश है तो उसे सुधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती है, ठीक है। यह अनुच्छेद चौदह का उल्लंघन करते। इस बारे में सर्वोच्च न्यायालय के कहना है कि जहां अनुच्छेद इकतीस ग आता है वहां अनुच्छेद चौदह चला जाता है, ठीक है। अनुच्छेद बात करेंगे तो इकतीस में क्या है,
इकतीस में
याद है किसी को अनुच्छेद इकतीस? अनुच्छेद इकतीस क्या है? अनुच्छेद इकतीस संपत्ति का अधिकार था ना, जिसको चौवालीसवें संविधान में हटा दिया गया था।
जी।
हाँ ठीक है, तो ध्यान में रखिएगा। तो वहीं पे जहां पर अनुच्छेद इकतीस का ग आता है वहां से मतलब अनुच्छेद चौदह का मतलब खुद ब खुद मतलब वहां से मतलब क्या होता है, चला जाता है, ठीक है, ध्यान में। तो ये सब मतलब कुछ आर्टिकल्स है जो कि मतलब क्या होता है आपको विधि के अधिकार का मतलब क्या होता है, ठीक है, ध्यान में रखेंगे। तो यहाँ पे मतलब इकतीस के सी जो कहता है ना, इकतीस का सी कर भारतीय संविधान का इकतीस का सी जो सी जो है, मौल सरकार ने मौलिक अधिकारों के बारे में राज्य के कुछ नीति सिद्धांतों को प्रधानता दी है, ठीक है। तो मौलिक अधिकारों के बारे में, ठीक है, राज्य के कुछ नीति निर्देशक सिद्धांत जो है ना उसको प्रधानता दी गई है, ठीक है। तो ध्यान तो ये, ये आर्टिकल चौदह जैसे बहुत बलवान तो है, लेकिन कुछ कुछ हिस्सों में मतलब ये पूरे तरीके से कार्य को नहीं कर पाता, ठीक है। लेकिन आर्टिकल चौदह से बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं। विदेशी संप्रभु, समझिएगा, ध्यान रखें, विदेशी संप्रभु राजदूत कूटनीतिक व्यक्ति को दीवानी में फौजदारी मुकदमे से मुक्त होंगे। अगर कोई विदेशी राजदूत है, अमेरिका का राजदूत भारत में, कोई भी अगर किसी के व्यक्ति की हत्या भी कर देंगे ना तो उसको हम लोग सजा नहीं दे सकते हैं, समझ रहे हैं ना।
Yes sir.
किसी भी व्यक्ति को गोली भी अगर मार देता कोई राजदूत, ठीक है, किसी भी देश का राजदूत है, तो उसको हम लोग सजा नहीं दे सकते हैं। ये भी आर्टिकल चौदह का उल्लंघन है। संयुक्त राष्ट्र संघ में इसकी एजेंसियों को भी कूटनीतिक मुक्ति प्राप्त होता है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। अमेरिका अमेरिका का जहां पर राज्यपाल का जो एम्बेसडर अमेरिकी एम्बेसी होगा, तो अमेरिकी एम्बेसी के बाहर का जो भूमि, जो अंदर का जो भूमि होता है ना, वो भले ही दिल्ली में है लेकिन वो भूमि अमेरिका का माना जाएगा। उसमें भारत का कोई भी विदाउट परमिशन, भारत का कोई भी पुलिस या फिर कोई भी सेना, कोई भी उसके अंदर प्रवेश नहीं कर सकता। और उसके अंदर प्रवेश करता है तो माना जाएगा देश के ऊपर, अमेरिका के ऊपर आक्रमण मतलब माना जाएगा, ठीक है। ये सब मतलब कोई टेक्निकल टर्म है, इसको समझना पड़ेगा। तो विदेशी संप्रभु शासक होता है, राजदूत,
किसी देश में मतलब इंडिया के जो राजदूत थे उनके साथ हुआ था हमला, तो न्यूज में था बहुत ज्यादा।
एक कनाडा में।
हाँ होता है क्योंकि उनको देना पड़ता है, इसलिए देना पड़ता है। तो किसी भी राजदूत को अगर फ्री हैंड आप नहीं देंगे काम करने के लिए तो किसी देश में जाके डरा डरा फील करेगा। तो उसके इन सब सारे चीज को इसके इम्यूनिटी दिया जाता है। तो आप स्वतंत्र होकर कार्य कीजिए, आपको वहां की सरकार वहां के कानून के अनुसार आपको न तो किसी प्रकार का सजा दे पाएगी, न तो कुछ भी दी जाएगी, उनको मुक्त रखा जाता है। हाँ, अगर उन्होंने कुछ ऐसा गलत काम किया है तो संबंधित राज्य, संबंधित देश की सरकार को कहा जाएगा तो भाई साहब इनको आप बुला के ले जाओ, ठीक है, अब हम इनको अपने यहाँ नहीं रखना चाहते, लेकिन कोई सजा नहीं दे सकता है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। ऐसा एक दो केस मिला गया तो यहाँ तक हत्या तक का केस भी मिला है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कुछ कुछ आधारों पर, ठीक है, विभेद का प्रतिषेध है। कुछ आधारों पर विभेद का प्रतिषेध है। जैसे देखिए अनुच्छेद पंद्रह में यह व्यवस्था दी गई कि राज्य किसी नागरिक के प्रति केवल धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान को लेकर विभेद नहीं करेगा। आर्टिकल पंद्रह क्या करता है? अनुच्छेद पंद्रह में व्यवस्था दी गई है कि राज्य किसी भी नागरिक के प्रति केवल धर्म, केवल केवल लगाया हुआ है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा, ये केवल बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगा आगे समझने में। केवल शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है। धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के केवल शब्द इसे लगा रहे, मतलब इन आधार पर नहीं हो सकता, बाकी आधार पर अगर राज्य चाहे तो भेदभाव कर सकता है।
कठिन।
केवल लगाने का मतलब क्या हुआ?
हम्म।
धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान को लेकर विभेद नहीं करेगा, ठीक है, बाकी चीज को तो कर सकता है। इसीलिए देखिएगा यहाँ पे ऑलरेडी बोल दिया है, इसमें दो कठोर शब्द की व्यवस्था है, विभेद और केवल। विभेद का अभिप्राय है, ठीक है, विरुद्ध, विपरीत मामला या फिर अन्य के प्रति उसके पक्ष में न रहना। केवल शब्द का अभिप्राय है कि अन्य आधार आधारों पर भेदभाव किया जा सकता है, मतलब संविधान लिखने वालों ने बहुत सोच समझ के मतलब लिखा, इसलिए केवल शब्द को जोड़ दिया। अनुच्छेद पंद्रह की दूसरी व्यवस्था में कहा कि कोई नागरिक केवल धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान होता है, इन्हें किसी भी आधार पर, ठीक है, ठीक है, किसी भी आधार पर, दुकान में, सार्वजनिक भोजनालय में, होटल में, सार्वजनिक मनोरंजन के स्थान पे, ठीक है, प्रवेश या फिर पूर्णतः या फिर भागत राज, मतलब प्रवेश में या तो या पूर्णतः या फिर भागत, मतलब पूर्ण रूप से या फिर मतलब कुछ उसके हिस्सा के रूप में से, राज्य निधि से, राज्य निधि से पोषित या फिर साधारणतः जनता के प्रयोग में समर्पित कुआं, तालाब, स्नान घाट दायित्व, निर्बंधन या शर्त के अधीन नहीं होगा। मतलब इनके आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते। कोई सार्वजनिक कुआं है, कोई सार्वजनिक तालाब है, स्नाना घाट है, तो इन सब पे मतलब भेदभाव नहीं किया जा सकता इस आधार पे, ठीक है। न तो दुकान पे कर सकते हैं, तो सार्वजनिक भोजनालय में कर सकते हैं, तो होटल में कर सकते हैं, तो, तो सार्वजनिक मनोरंजन के स्थान पे कर सकते हैं, सिनेमा घर वगैरह हो गया, इन सब पे भेदभाव नहीं किया जा सकता। या फिर ये सारे चीज मतलब या तो क्या होगा, सार्वजनिक होगा, या फिर अगर मान लीजिए कोई चीज अगर मतलब आ, सरकार के हिस्सा से चलता है, पीपीपी मॉडल पे चलता है, मतलब कुछ प्राइवेट है, कुछ मतलब सरकारी हिस्सा है, या फिर मान लीजिए पंचानवे प्रतिशत प्राइवेट है, ठीक है, पांच प्रतिशत प्रतिशत पे अगर सरकारी हिस्सा है ना, तो वैसे जगह पे भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि यहाँ पे शब्द ऑलरेडी जोड़ दिया गया पूर्णता या फिर भागता। पूर्णता का मतलब पूरी तरह से सरकारी या फिर भागता राज्य निधि से पोषित, मतलब सरकार के द्वारा फंडेड, या तो पूरी तरह से गवर्नमेंट के द्वारा फंडेड, या फिर मतलब क्या होता है सरकार के द्वारा क्या होता है थोड़ा सा ही फंडेड, ठीक है, पांच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट। तो वैसे जगह पे या प्रावधान राज्य में व्यक्ति दोनों के विरुद्ध विभेद प्रतिषेध करता है। मतलब ये आर्टिकल फिफ्टीन जो है ना, आर्टिकल फिफ्टीन से भेदभाव कौन कर सकता है, राज्य भी कर सकती है, ध्यान में रखेंगे, और व्यक्ति भी कर सकता है। धर्म जाति के आधार पे राज्य भी भेदभाव कर सकता है और व्यक्ति भी कर सकता है, तो दोनों के ऊपर लगेगा, ठीक है। पहले पहले प्रावधान में केवल राज्य के विरुद्ध ही प्रसिद्ध वर्णन था, प्रतिषेध वर्णन था, लेकिन दूसरा में क्या व्यक्ति भी भेदभाव तो व्यक्ति भी कर सकता है ना। अगर मान लीजिए व्यक्ति कैसे भेदभाव करेगा, ठीक है, व्यक्ति हो सकता है किसी व्यक्ति के जाति का नाम लेकर उसको गाली गलौज करे,
Yes sir. हाँ।
ठीक है, या फिर मतलब बोल सकता है से तुम इस जाति से आते हो इसीलिए तुमको मतलब हम अपने आसपास नहीं आने देंगे, ठीक है, इस तरह का मतलब उसका सामाजिक बहिष्कार कर दे कोई व्यक्ति। तो ऐसे कंडीशन के लिए ये आर्टिकल जो है व्यक्ति के खिलाफ भी है और राज्य के खिलाफ भी है। आप बोलोगे राज्य का क्या, तो राज्य के अंदर तो तालाब भी आ जाएगा, होटल भी आ जाएगा, सिनेमा घर भी आ जाएगा, बस भी आ जाएगा, रेलवे स्टेशन भी आ जाएगा, सब राज्य का मतलब हो गया, ठीक है। व्यक्ति का मतलब तो व्यक्ति विशेषता खुद हो ही सकता है, ठीक है। अब मैं देखिए इसमें भी देखेंगे तीन प्रकार का आपको यहाँ पे अपवाद देखने को मिलता है। विभेद से प्रतिषेध, इस सामान्य नियम के तीन अपवाद है। राज्यों को इस बात की अनुमति होती है कि वो बच्चों या महिलाओं के लिए विशेष व्यवस्था करें। उदाहरण के लिए स्थानीय निकायों में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था पचास प्रतिशत आरक्षण बिहार सरकार दी, एवं बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था शामिल है। अब यहाँ पे बोलोगे से नहीं भाई साहब बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था है तो हमें भी दो। बीपीएससी में पचास हजार रुपए महिलाओं को देते तो पुरुष को क्यों नहीं देते, ये तो मतलब भेदभाव हो रहा है, ठीक है, ध्यान में रखेंगे।
समझ गए? समझ गए ना? तो ऐसा नहीं कह सकते, हम ये नहीं कह सकते ना महिलाओं को पचास हजार रुपया दे रहे हो, ठीक है, पुरुष के क्यों नहीं दे रहे हो, ये तो मतलब पंद्रह का मतलब भेदभाव हो गया, किस आधार पर भेदभाव, चौदह का भेदभाव हो गया, नहीं।
जी।
तो राज्यों को अधिकार दिया गया जो मतलब चीजें मतलब सही हो उसके आधार पर मतलब भेदभाव किया जा सकता है, ठीक है। राज्यों को इसकी अनुमति नहीं होती और सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग अनुसूचित जाति एवं जनजाति के विकास के लिए कोई विशेष उपबंध करे, तो राज्यों को इसकी अनुमति होती है कि वो सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों एवं अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के विकास के लिए कोई विशेष उपबंध करे, ठीक है। जैसे महिला क्या है, शैक्षणिक रूप से पिछड़ी हुई है, चलो ठीक है महिला को मतलब पढ़ाएंगे, उसके लिए हायर एजुकेशन का फी नहीं लगेगा। अगर आप, आप अगर एमए वगैरह करते हैं तो शायद उसमें एडमिशन वगैरह माफ होता है, ठीक है। बिहार में महिलाओं के लिए भी कुछ फंड दे देंगे ताकि उनका विकास हो सके। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के परीक्षा में फॉर्म भरेगा कम पैसा लगेगा, एडमिशन में कम पैसा लगेगा या फिर निःशुल्क होगा, छात्रवृत्ति दे देंगे। तो इस आधार पर भेदभाव नहीं माना जाएगा। विधानमंडल में सीटों का आरक्षण की बात करेंगे तो सार्वजनिक शैक्षणिक संस्थाओं में शुल्क में भी मतलब छूट शामिल है, ठीक है। सार्वजनिक शैक्षणिक संस्थाओं में शुल्क में छूट शामिल, जहां पे आप एडमिशन कराने जाएंगे तब फॉर्म भरने के लिए आपको आठ सौ रुपया लगता है, वही एस सी एस टी के बच्चे जाति प्रमाण पर लगाएंगे उनको तीन सौ में काम चल जाएगा, ठीक है। तो आप ये नहीं कहोगे तो भाई साहब किस आधार पर भेदभाव कर रहे हो, जाति के आधार पर भेदभाव कर रहे हो, क्योंकि एस सी एस टी से आता है इसलिए उसको तीन सौ हमको आठ सौ, तो ऐसे आधार पर आप ऐसा नहीं दौरे दौरे न्यायालय में चले जाओगे तो न्यायालय में कहेगा नहीं नहीं सही से पढ़ी क्या लिखा हुआ है, तो लिखा हुआ है राज्य को इस बात की अनुमति होगी कि वे बच्चों एवं महिलाओं के लिए विशेष व्यवस्था करें, और साथ में ठीक है राज्यों के इसकी भी अनुमति होगी कि सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के विकास के लिए कोई विशेष उपबंध करें, ठीक है, ये भी होगा। तो इसका मतलब वो हवाला दे सकता है, ठीक है, समझ गए ना। तो ये मतलब जो भेदभाव है, ये भेदभाव तो है, लेकिन कैसा भेदभाव है ये, तो ये भेदभाव ऐसा भेदभाव है जो कि मतलब क्या बोलते हैं, ये जायज भेदभाव है, ठीक है, मतलब क्या बोलते हैं, ये मतलब स्वीकार्य है, ठीक है,
पॉजिटिव। अच्छा।
ठीक है। राज्यों के अधिकार है कि सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग अनुसूचित जाति या फिर जनजाति के लोगों के उत्थान के लिए शैक्षणिक संस्था में प्रवेश के लिए छूट संबंधी कोई नियम बना सकता है। यह शैक्षणिक संस्था राज्य से अनुदान प्राप्त निजी अल्पसंख्यक किसी भी प्रकार के हो सकते हैं, ठीक है, ध्यान में रखना है। सरकार को कमजोर वर्ग के नागरिकों की उन्नति के लिए विशेष प्रावधान बनाने का अधिकार है। पुनः सरकार, ठीक है, पुनः सरकार कार्यों के लिए शिक्षण संस्था चाहे वो सरकारी हो, निजी हो, सहायता प्राप्त हो या ना हो, नामांकन है तो दस प्रतिशत सीटें आरक्षित कर सकती है, ठीक है, दस प्रतिशत सीटें मतलब आरक्षित कर सकती है किसके लिए, ठीक है, जो कि मतलब पिछड़े वर्ग के लोग हैं, अल्पसंख्यक हैं, या फिर एस सी एस टी है, सब के लिए। अब बात अल्पसंख्यक संस्था में ये अल्पसंख्यक संस्था, ठीक है, यह दस प्रतिशत आरक्षण पहले से जारी आरक्षण के अतिरिक्त है। इस उद्देश्य के लिए सरकार ऐसे कमजोर वर्गों की पहचान समय समय पर अनुसूचित करती रहेगी और इसका आधार परिवार की आय तथा आर्थिक प्रतिकूलताओं को भी अन्य संकेतक होंगे। अब पिछड़ा वर्ग कौन है? तो मतलब शुरू में पिछड़ा वर्ग को डिफाइन करने का कोई डिफिनेशन नहीं मिल रहा था, तो कुछ लोगों ने बोला कि जो पिछड़ा जाति है वही पिछड़ा वर्ग है, ठीक है। यहाँ पे आपका ये आया था कौन सा मंडल कमीशन का रिपोर्ट जो आया तो बोला पिछड़ा वर्ग कौन, तो बोला से जो पिछड़ा जाति वही पिछड़ा वर्ग है, क्योंकि जो पिछड़ा जाति उनका मतलब एक तरह से उनका आर्थिक विकास नहीं हो पाया तो वही लोग पिछड़ा वर्ग में भी आएंगे, ठीक है। तो ज्यादातर जो पिछड़ा वर्ग के लोग हैं, पिछड़ा जाति के लोग हैं, उन्हीं को पिछड़ा वर्ग भी मान लिया गया, ठीक है। अब नीचे आ जाएगा, ठीक है, सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण वाला चीजें आ जाएगी, इसको आज क्लियर करवा देता हूं। शैक्षणिक संस्थाओं में अन्य पिछड़े वर्ग ओबीसी के लिए आरक्षण की बात करेंगे तो शैक्षणिक संस्थाओं में अन्य पिछड़े वर्गों की बात करेंगे। उपरोक्त बाद में संविधान ने तिरानवे संविधान संशोधन 2005 के द्वारा शामिल किया गया। इस प्रावधान के क्रियान्वयन के लिए केंद्र सरकार ने केंद्रीय शैक्षणिक संस्थान प्रवेश में आरक्षण अधिनियम 2006 पारित किया गया। मतलब संविधान के तिरानवे संविधान संशोधन 2005 के द्वारा इस प्रावधान के क्रियान्वयन में केंद्र सरकार ने केंद्रीय शैक्षणिक संस्था, केंद्रीय शैक्षणिक संस्था कौन होंगे? मेडिकल कॉलेज होगा, आईआईटी कॉलेज हो जाएगा, ठीक है, यूनिवर्सिटी वगैरह होगा।
मेडिकल।
तो सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण तो नौकरी में तो मिलता था ना, ओबीसी को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण कहाँ मिलता था?
जी। नौकरी में।
केवल नौकरी में मिलता था, ठीक है। लेकिन 2005 में कांग्रेस की सरकार थी ओबीसी का वोट लेने के लिए, उसने बोला भाई साहब तिरानवे संविधान संशोधन करेंगे। अर्जुन सिंह उस समय मुख्य, अर्जुन सिंह उस समय शिक्षा मंत्री थे, क्या थे शिक्षा मंत्री अर्जुन, उन्होंने बोला सर सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी को नौकरी में नहीं, सरकारी जो भी मतलब सर, जो भी मतलब जो केंद्र के द्वारा मतलब जो भी मतलब जो भी मतलब केंद्र के द्वारा जो भी मतलब जो चीज होगा ना कॉलेज वगैरह का, सब में सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देंगे एडमिशन में, ठीक है, नामांकन में सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने की बात हुई, जिसके अंतर्गत पिछड़े वर्ग के छात्रों के लिए सभी उच्च शैक्षणिक संस्था सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण कर दी गई। तो इसको, इसको नौकरी से मत समझिएगा। अब बच्चों के पढ़ने के लिए आईआईटी और आईआईएम जैसी संस्थान भी शामिल थी, इसमें सत्ताईस प्रतिशत सीटें मतलब कर दी गई, ठीक है, ओबीसी के लिए। अप्रैल 2008 में उच्चतम न्यायालय ने दोनों अधिनियमों की वैधता पर मुहर लगा दी, लेकिन न्यायालय ने केंद्र सरकार को आदेश दिया कि इसमें क्रीमी लेयर के सिद्धांत का पालन करे। क्रीमी लेयर क्या होता है? क्रीमी लेयर वही क्राइटेरिया बना दिया जाएगा, शायद आठ लाख है, आठ लाख के नीचे की तरह non creamy layer creamy layer होता है, ठीक है, बनाना पड़ता है ना, क्या बोलते हैं उसको यार, ओबीसी सर्टिफिकेट। तो इसमें इस चीज को ध्यान में रखा जाएगा, जो लोग का इनकम ज्यादा है वो मतलब बात करेंगे, जो क्रीमी लेयर के अंदर आएंगे, क्रीमी लेयर का मलाईदार बोलते हैं, क्या बोलते हैं?
मलाईदार।
मलाईदार।
इसका हिंदी यही होता है। लेकिन बस के ध्यान में क्या रखना है, जो व्यक्ति क्रीमी लेयर में आएँगे उनको यह लाभ नहीं मिलेगा, क्योंकि आप ओबीसी में तो हो, ओबीसी में तो हो, लेकिन आपका क्या है, आपका आर्थिक उन्नति बहुत ज्यादा हो चुका है। क्योंकि जब यहाँ पे मंडल कमीशन जब बता तो बोला भाई साहब ओबीसी में अदर बैकवर्ड क्लासेस बोला, बैकवर्ड क्लासेस कैसे है, कैसे पता करोगे कौन सा बैकवर्ड क्लासेस है? तो बोला भाई साहब जो पिछड़ी जाति जो है ना वही सब बैकवर्ड क्लासेस है, विकास नहीं हुआ। लेकिन फिर जाके इसमें दिक्कत हो गया, कुछ कुछ पिछड़ी जाति का बहुत ही ज्यादा विकास हो गया था। तो फिर मतलब कोर्ट ने बोला से देखो इसको दो कैटेगरी में करो, एक क्रीमी लेयर करो, एक नॉन क्रीमी लेयर करो। तो इसको आर्थिक आधार पे इसको क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर में इसको बांटा गया। क्रीमी लेयर में बोला गया से चलो एक संपत्ति जो एक इनकम का हिस्सा बना, चलो आठ लाख रुपया तक तुम्हारा इनकम है, तुम नॉन क्रीमी लेयर में आओगे, एनसीएल जिसको कहते हैं, ठीक है, एनसीएल बनाते हैं ना, तुम्हारा इनकम आठ लाख से ज्यादा है, तुम क्या होगे, क्रीमी लेयर में आओगे। तुम पिछड़े जाति ही हो, लेकिन तुम्हारा इनकम अगर आठ लाख से ज्यादा है तो तुम क्रीमी लेयर में आओगे, तो सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण का लाभ तुम नहीं ले पाओगे, ठीक है, ध्यान में रखेंगे, ठीक है।
ले सकते हैं।
तो इसको इसी धार से बांटा गया। पिछड़े वर्ग के विभिन्न तबकों में छात्र क्रीमी लेयर श्रेणी के अंतर्गत आते हैं, जिन्हें इस आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। ये तबके कौन है? तो संवैधानिक पद धारण करने वाले व्यक्ति जैसे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, उच्चतम एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, संघ लोकसेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य, राज्य लोकसेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य, मुख्य निर्वाचन आयोग, नियंत्रक महालेखा परीक्षक, ये सारे के सारे व्यक्ति जो हो जाएँगे भाई साहब, ये बहुत बड़े आदमी है। ये ओबीसी से होने के बाद भी बोलेंगे सब भाई साहब हमें क्रीमी लेयर का लाभ ले तो नहीं ले पाएँगे। वर्ग ए या ग्रुप ए तथा ग्रुप बी की सेवा में क्लास दो अधिकारी जो कि केंद्रीय राज्य सेवाओं में है, इसके अलावा सार्वजनिक प्रतिष्ठान, बैंकों, बीमा कंपनियों, महाविद्यालयों आदि में, ठीक है, पदस्थ समकक्ष अधिकारी आदि, यह नियम किसी कंपनियों में कार्यरत अधिकारियों पर भी लागू हो सकता है। आप बोल सकते हैं कोई अधिकारी जो है, ठीक है, मान लीजिए कोई कंपनी है बिहार में, उसका सीईओ है, अब सीईओ बहुत बड़ा पद होता है, क्लास ए अधिकारी होता है, वो बोलेगा हम नॉन क्रीमी लेयर का लाभ ले, ठीक है, सत्ताईस परसेंट आरक्षण का लाभ ले तो उसको नहीं मिलेगा। बिहार सरकार में कोई गैजेट ऑफिसर है, किसी का चयन BPSC के तहत हो गया, वो बोलेगा भाई साहब हम जो है सो मतलब सत्ताईस पर आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, तो इसको दो कैटेगरी बनाएगा, क्रीमी लेयर बनाएगा, नॉन क्रीमी लेयर बनाएगा, ठीक है। सेना में कर्नल या उससे ऊपर का रैंक का अधिकारी है, वायुसेना, नौसेना या फिर अर्धसैनिक बल में समान रैंक का अधिकारी जो होगा उनको भी ये रैंक नहीं मिलेगा, क्योंकि ये किसमें आएँगे, ये क्रीमी लेयर में आएँगे। किसमें आएँगे, क्रीमी लेयर में आएँगे। डॉक्टर, अभियंता, इंजीनियर, कलाकार, लेखक, सलाहकार आदि के पेशेवर, व्यापार वाणिज्य उद्योग में लगे व्यक्ति, शहरी क्षेत्र में जिन लोगों के पास भवन तथा जिनके पास एक निश्चित सीमा से अधिक की कृषि भूमि अतिरिक्त भूमि रखने वाला, तो उनको भी नहीं आएँगे। जिन लोगों की, ठीक है, ये जरा यहाँ पे करेक्ट कीजिएगा, जिन लोगों की सालाना आय साढ़े चार लाख रुपए से अधिक है या जिनके पास छूट सीमा से अधिक की संपत्ति है उन्नीस सौ तिरानवे में, में जबकि मलाईदार परत जिनको क्रीमी लेयर के, ठीक है, हदबंदी लागू की गई एक लाख थी, ठीक है, जब उन्नीस सौ तिरानवे में लागू की गई थी तो अभी एक लाख थी, अभी तो सर बढ़ा के सर आठ लाख कर दिया गया है, ठीक है। जिस समय इसको क्रीमी लेयर को लागू किया गया संपत्ति का क्राइटेरिया कितना रखा गया था, एक लाख रुपया।
एक
मतलब जिनका भी इनकम एक लाख रुपया है वो भाई सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण वाला चीजों को नहीं ले सकते हैं। दो हज़ार चार में बढ़ाकर इसको कितना किया गया, ढाई लाख किया गया। दो हज़ार आठ में बढ़ाकर इसको साढ़े चार लाख किया गया और दो हज़ार तेरह में बढ़ाकर इसको छह लाख किया गया। वर्तमान स्वरूप सर आठ लाख रुपया है। मतलब जिनका इनकम आठ लाख रुपया से नीचे है वही इसका लाभ ले सकते हैं। हम 2013 का ही बात करते हैं, जिनका इनकम छह लाख रुपया से नीचे वो इनका लाभ ले सकते हैं, जिनका इनकम छह लाख रुपया से अधिक है वह इसमें नहीं आ सकते, ठीक है। तो ओबीसी का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, creamy layer non creamy layer क्या होता है, किस प्रति किस प्रकार से आरक्षण देते हैं, ऑल क्लियर? यहाँ पे कोई दिक्कत है अभी बताइए,
जी।
नहीं
नहीं सर।
हम्म, नहीं।
क्लियर हो गया? Creamy layer non creamy layer समझ गए, पिछड़ा जाति कौन है, कैसे निकालते थे, इसमें दिक्कत क्या होता था, क्योंकि बोल दिया गया से जो समाज में जो पिछड़ा जाति है वही पिछड़ा वर्ग है, इस हिसाब से सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण का लाभ सबको मिल रहा था। इसमें बहुत अमीर अमीर आदमी भी आ जाते थे ओबीसी में, इसीलिए सरकार न्यायपालिका ने बोला ये तो गलत है, सबको आरक्षण तो नहीं मिलना चाहिए क्योंकि इसमें तो बहुत अमीर लोग भी है। तो बोला ठीक है इसको टू कैटेगरीज में कर दो, एक क्रीमी लेयर कर दो, एक नॉन क्रीमी लेयर कर दो, ठीक है। और उसके लिए कुछ क्राइटेरिया रख दिया, कुछ जमीन का रख दिया, कुछ संपत्ति का रख दिया, कुछ पद वगैरह कर दिया। अब कोई व्यक्ति, किसी के पिताजी, किसी के पिताजी एक क्लास ऑफिसर है, तो क्या उनके उनके पास तो दिक्कत नहीं हो सकता, उनको क्यों लाभ मिलना चाहिए, तुमको सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण का नहीं मिलना चाहिए क्योंकि ऑलरेडी तुम संपन्न हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे थोड़ा आरक्षण का आधार का थोड़ा आर्थिक भी बनाया गया, ठीक है, ध्यान में रखना है।
हम्म
अब यहाँ पे चलेंगे, आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए शैक्षणिक संस्था में आरक्षण देने की बात की गई। दस प्रतिशत आरक्षण मिला, ईडब्ल्यूएस को मिला। तो दस प्रतिशत आरक्षण ईडब्ल्यूएस को कहाँ मिला,
नौकरी में
कहाँ मिला? सरकारी नौकरी में। लेकिन सत्ताईस प्रतिशत भी तो ओबीसी को सरकारी नौकरी में मिला था, लेकिन शैक्षणिक संस्था में भी तो उनको सत्ताईस प्रतिशत दिया गया। तो दस प्रतिशत ईडब्ल्यूएस को जब मतलब उनको मिला, सरकारी नौकरी में मिला, तो आपका शैक्षणिक संस्था में भी उनको दस प्रतिशत का दिया गया।
यस सर
मतलब अगर मान लीजिए कि कोई अगर आईआईटी का सीट अगर निकलता है, दस हजार सीट है, सॉरी दस हजार तो होता भी नहीं है, दो हजार मान के चलते हैं, दो हजार सीट है, तो दो हजार का दस प्रतिशत में केवल ईडब्ल्यूएस के बच्चों का ही मतलब सीट रिजर्व रहेगा, ठीक है। दो हजार का दस परसेंट दो सौ सीट होगा, दो सौ सीट में किसे किसे मतलब नामांकन मिलेगा, जो ईडब्ल्यूएस के बच्चे
E W S
डब्ल्यू एस के स्टूडेंट
होंगे उन्हीं को मिलेगा। तो केवल नौकरी में ही नहीं, शैक्षणिक संस्था में ही मतलब क्या दिया गया, इनको आरक्षण का प्रावधान किया गया।
उपरोक्त अपवाद, ये भी अपवाद है डी में। अपवाद डी में क्या एक सौ तीनवें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा जोड़ा गया था। इस प्रावधान को प्रभावकारी बनाने के लिए केंद्र सरकार ने 2019 में शिक्षण संस्थाओं में नामांकन के लिए आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए 10 प्रतिशत आरक्षण संबंधी आदेश जारी किया। इस आरक्षण का लाभ आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के उन व्यक्तियों को मिलेगा जो अनुसूचित जाति, जनजाति तथा अन्य पिछड़े वर्ग के लिए पहले से जारी आरक्षण व्यवस्था में अवतारित नहीं है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, किसे मिलेगा? तो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा अन्य से जो आरक्षण पिछड़े वर्ग को जो आरक्षण दिया गया ना, सत्ताईस प्रतिशत या फिर इनको जो दिया गया उनमें नहीं आते हैं, ठीक है, उनको ये लाभ मिलेगा। इसके लिए निम्नलिखित अर्हताएँ निर्धारित की है। क्या है इनके लिए, इनके लिए क्या नियम क्या है, किसको मिलेगा? जिन व्यक्तियों के पारिवारिक आय छह लाख रुपए से कम है वे आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के रूप में चिन्हित किए जाएँगे और आरक्षण का लाभ उठाएँगे। आय के अंतर्गत सभी स्रोतों से आय सम्मिलित की जाएगी, ठीक है, वेतन, खेती, व्यवसाय, व्यापार आदि और आवेदन करने से वर्ष के पूर्ववर्ती वित्तीय वर्ष की आय को ही आधार बनाया जाएगा, ठीक है। इस क्राइटेरिया पे आपको मिल सकता है।
हम्म।
वैसे व्यक्तियों को जो आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के बाहर रखा जाएगा, जिनके परिवार के निम्नलिखित में से एक एक प्रकार की परिसंपत्ति का स्वामित्व रखते हैं, मतलब इनको नहीं मिलेगा। किनको बाहर रखेंगे? तो जिनका पाँच एकड़ या उससे अधिक का कृषि भूमि है, मतलब पाँच एकड़ या उससे अधिक जिनके पास भूमि है, एक हज़ार वर्ग फुट या उससे अधिक बड़ा आवासीय फ्लैट है, अधिसूचित नगर पालिका जो कि नगर निगम के क्षेत्र में सौ गज या फिर अधिक बड़ा आवासीय भूखंड है उनको नहीं मिलेगा। अधिसूचित क्षेत्रों के बाहर 200 गज या फिर अधिक से आवासीय भूखंड इनको नहीं मिलेगा। जिनके पास ये क्राइटेरिया को फिल करेंगे उनको 10 प्रतिशत आरक्षण जो मिलना था, ठीक है, शैक्षणिक संस्थाओं में नामांकन के समय में उनको नहीं मिलेगा, ठीक है, आप इसको ध्यान में रखिए। बाकी किनको मिलेगा? इनको मिलेगा, ठीक है। हालाँकि छह लाख रुपए इनको में क्या क्या शामिल किया जाएगा? वेतन के अलावा खेती, व्यवसाय, व्यापार, सारे इनकम को देखा जाएगा, छह लाख रुपए से अधिक तो नहीं हो रहा है, ठीक है, उनको ये लाभ मिलेगा शैक्षणिक संस्थाओं में ईडब्ल्यूएस के दस प्रतिशत नामांकन का। अब यहाँ पे देखिए, आर्थिक रूप से कमज़ोर कोटि दर्जा का निर्धारण करने के समय परिवार द्वारा विभिन्न नगरों नगरों स्थानों पर आधारित संपत्ति को एक साथ जोड़कर किया जाएगा। इस उद्देश्य के लिए परिवार के अंतर्गत लाभार्थी माता पिता तथा अठारह वर्ष से कम आयु के भाई बहन, उसका पता, उस, उसका या फिर उसकी पति पत्नी अठारह वर्ष से कम आयु के बच्चे शामिल माने जाएँगे, ठीक है। तो ओवरऑल पूरे परिवार पे मतलब ये लागू होगा, ठीक है, ध्यान में रखना है। तो इस तरीके से मतलब आपका ये चलेगा। ये दो आर्टिकल्स हो गया, चौदह हो गया, पंद्रह हो गया। कल के क्लास में लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता देखेंगे, ये भी आर्टिकल्स क्या है, तो ये भी आर्टिकल्स आपका क्या है, तो निरपेक्ष नहीं है, ये भी ये भी आर्टिकल्स जो है निरपेक्ष नहीं, ये भी आर्टिकल सापेक्ष है। लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता तो कहते हैं, लेकिन इसमें भी बहुत जगह पे नागरिक के साथ भेदभाव किया जाता है, ठीक है। क्या कहता है आर्टिकल सिक्सटीन कहता है से अनुच्छेद सोलह राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति के संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के अवसर की क्षमता होगी। किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता या केवल धर्म, वंश, जाति, लिंग, जन्म के स्थान या निवास के स्थान के आधार पर राज्य किसी भी रोज़गार एवं ठीक है कार्यालय के लिए ठीक है अयोग्य नहीं ठहराएगा। लेकिन लेकिन दिक्कत क्या है ना सर, राज्य मतलब क्या देखेंगे तो जन्म के स्थान पर भी भेदभाव कर लेती है, ठीक है, लिंग के आधार पर भी भेदभाव कर लेती है, जाति के आधार पर भी भेदभाव कर लेती है, धर्म के आधार पर भी भेदभाव कर लेती है, वंश के आधार पर तो नहीं देखने को मिलता, इस सारे आधार पर भेदभाव कर ले। निवास के आधार पर राज्य कैसे भेदभाव करती है देखेंगे, जैसे कि आप उत्तर प्रदेश में फॉर्म भरते हो, आपका कैटेगरी बिहार में ओबीसी, वहाँ पे जाके जनरल हो जाता, भेदभाव हो गया। लिंग के आधार पर भेदभाव हो जाती है, ठीक है, महिला का कटअप पचास जाता, आपका कटअप सत्तर हो जाता, सीधा सीधा भेदभाव। धर्म के आधार पर भेदभाव बिल्कुल होता है, कहीं कभी माइनॉरिटी को विशेष राइट दिया जाता है, ये सीट केवल माइनॉरिटी के लिए है, ठीक है। जाति के आधार पर भेदभाव होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ओबीसी का कटअप आगे चला जाता है, जनरल का कटअप आगे अलग अलग होता है, तो अलग अलग तरीके पे राज्य जो है तो भेदभाव करती है, क्योंकि यहाँ पे बहुत अधिक आपको अपवाद आपको देखने को, मुख्यतः चार अपवाद देखने को मिलता है। चारों अपवाद को कल क्लियर करेंगे, आपको समझ में आ जाएगा किस प्रकार का मतलब ध्यान में। लेकिन यहाँ पे यह भी ध्यान में रखना, राज्य भेदभाव करती है, भेदभाव करती है प्रतिकूल, वो भेदभाव मतलब अनुकूल है कि प्रतिकूल है, ठीक है, अगर अनुकूल है तो ठीक है, ठीक है, लेकिन प्रतिकूल भेदभाव नहीं होता है, ठीक है। मैंने क्या बताया, हमेशा हमें जो आरक्षण जो हमें जो मतलब जो मौलिक अधिकार जो मिला है, समान में समान की बात करते हैं, किसमें है, समान में समान है, ठीक है, समान में असमान भेदभाव होता है, ठीक है, समान असमान में भेदभाव होगा, दो अलग अलग लोगों में भेदभाव किया जा सकता है, लेकिन दो समान लोगों में भेदभाव नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो कल के क्लास में हम लोग देखेंगे, ये थोड़ा लंबा चलेगा फंडामेंटल राइट के क्लास, इसमें थोड़ा समझ विकसित करना है, इसलिए थोड़ा धीरे धीरे ही क्लास चलेगा ताकि आप लोग को भी अच्छे से समझ में आए। आर्टिकल सोलह, सत्रह और अठारह कल करेंगे कल के क्लास में, ठीक है, समझ गए।
हम्म।